5G सर्विस का तेजी से एक्सपेंशन हो रहा है। Cellular operators association of India के डीजी डॉक्टर S.P. Kochhar के मुताबिक इस सर्विस के लिए मिड बैंड स्पेक्ट्रम सबसे अहम है। उनसे बात की हमारे सहयोगी समीर दीक्षित ने।
सर सिक्स गीगाहर्ट्ज़ बैंड में एलोकेशन को आप किस तरीके से देख रहे हैं और ख़ास करके 5G रोल आउट में ये एलोकेशन आप क्या चाहते हैं कि किस रूप में हो और वो 5G का इफेक्टिव रोल आउट और बेहतर तरीके से हो पाए?
इसके लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि 5G रोल आउट जो इंडिया में हो रहा है मैक्सिमम हो रहा है मिड बैंड में, क्योंकि उससे ज़्यादा कवरेज मिलता है और ज़्यादा कैपेसिटी मिलती है।
हम्म। ठीक है।
अब वो हमको उसमें अगर हम उसका कैलकुलेशंस करें तो हमको 2000 मेगाहर्ट्ज़ चाहिए ठीक तरह का कवरेज देने के लिए।
हम्म। ठीक है।
अब 2000 मेगाहर्ट्ज़ की रिक्वायरमेंट के अगेंस्ट हमारे पास इस समय 720 मेगाहर्ट्ज़ मिला है और उससे ज़्यादा है नहीं गवर्नमेंट के पास, सी बैंड में उससे ज़्यादा नहीं है।
ठीक है।
और अगर आप सिक्स गीगाहर्ट्ज़ देखें, जो भी जो भी जो मिड बैंड का ही पार्ट है, उसमें 1200 मेगाहर्ट्ज़ अवेलेबल है, खाली पड़ा है।
हम्म।
तो हम ये कह रहे हैं कि हमारी रिक्वायरमेंट ही 1200 है, हमारे को 720 के साथ उसको मिला दीजिए तो 2000 के करीब करीब हम पहुंच जाएंगे।
ठीक है।
तो उससे पूरे देश में हम 5G सर्विसेज ऑप्टिमम तरीके से दे पाएंगे। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का बैंड इंडियन कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए आईएमटी बैंड के लिए निर्धारित किया जाए।
इसके साथ ही एक आखिरी सवाल, जो पेस की जो अनवांटेड कॉल्स या स्पैम मैसेजेस वगैरह रहते हैं, काफ़ी कदम तो टेलीकॉम रेगुलेटर की तरफ से दिशा निर्देश आ भी चुके हैं, लेकिन अफेक्टिव नहीं होता, वो उतना प्रॉब्लम सॉल्विंग टाइप का नज़र नहीं आता है। फिलहाल की स्थिति को देख करके आपका एनालिसिस क्या कह रहा है?
नहीं, इसमें बहुत काम हो रहा है और इसमें टीआरएआई और टीएसपी बिल्कुल कंधे से कंधा मिला के काम कर रहे हैं और दोनों दोनों का ध्येय यही है कि इसको रोका जाए और इसकी सॉल्यूशंस भी निकल कर आई हैं, जिसके जो टीआरएआई को भी एक्सेप्टेबल हैं और तीनों टीएसपीस को एक्सेप्टेबल हैं और बहुत जल्द वो सॉल्यूशंस इम्प्लीमेंट होंगी। और उसका नज़रिया आपको अभी दिख ही रहा है मार्केट में कि टीएसपी इस नेटवर्क पे जो पेस्की कॉल्स आते थे उनको पता चल गया कि यहाँ पे तो अभी रिस्ट्रिक्शन लग जाएगी, तो वहाँ से आने कम हो गए हैं।
हम्म। हम्म।
अभी ओटीटी पे ज़्यादा आ रहे हैं, तो क्योंकि ओटीटी रेगुलेटेड नहीं है उस पर आएंगे, तो उसको भी रेगुलेट करना चाहिए।
हम्म।